नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है एक अक्टूबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Police Sub Inspector भर्ती का विज्ञापन जारी। बिहार के पांच IAS अधिकारियों का हुआ तबादला। राज्य के बच्चे किताब पढ़ने में सबसे आगे। आज से बदल रहे हैं हमारी जिंदगी से जुड़े ये नियम। धोनी का पोनीटेल हेयर स्टाइल वीडियो हो रहा वायरल। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Indian Army में धोबी, cook, माली व अन्य की वैकेंसी। भारतीय सेना में धोबी, cook, माली, मजदूर, एमटीएस मैसेंजर, एमटीएस के कुल 24 पदों के लिए भर्तियां निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह W W W dot H Q S C R E C R U I T M E N T dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को 10वीं पास होना अनिवार्य है और साथ ही आवेदनकर्ता की अधिकतम आयु 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को एक बार जरूर देख ले। बिहार के पांच IAS अधिकारियों का हुआ तबादला। सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार यह जानकारी दी गई है कि बिहार के पांच IAS के अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। बता दें कि जिन अधिकारियों का तबादला किया गया है उनमें नगर विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणीश चावला को औसत विभाग, रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय में विशेष कार्य पदाधिकारी नियुक्त कर दिया गया है। इसके अलावा वित्त विभाग के प्रधान सचिव अरविंद कुमार चौधरी को योजना एवं विकास विभाग के प्रधान सचिव, बिहार राज्य योजना परिषद का सचिव, बिहार आपदा पुनर्वास एवं पुनर्निर्माण समिति के परियोजना निदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। सूचना एवं प्रावैधिकी विभाग के प्रधान सचिव संतोष कुमार मल को नगर एवं नगर विकास एवं आवास विभाग का प्रधान सचिव बनाया गया है और साथ ही मेट्रो के प्रबंध निदेशक के रूप में भी इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। इसके अलावा पर्यटन विभाग के सचिव अभय कुमार सिंह को प्राविधिकी विभाग के सचिव का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे उषा किरण खान के बारे में। उषा किरण खान एक लेखिका हैं जो हिंदी और मैथिली भाषाओं में काम करती हैं। वह एक सेवानिवृत्त अकादमिक इतिहासकार भी हैं। दो हज़ार 2011 में उषा किरण खान ने मैथिली उपन्यास भामती एक अविस्मरणीय प्रेम कथा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता। यह पुरस्कार भारत की राष्ट्रीय साहित्य अकादमी साहित्य अकादमी द्वारा प्रदान किया जाता है। 2012 में उन्हें उनके उपन्यास सिंजहार के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद द्वारा कुसुमांजलि साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया था। यह पहला वर्ष था जब पुरस्कार दिए गए थे और उनमें दो लाख पचास हजार रुपए का पुरस्कार शामिल था। उषा किरण खान को साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में उनकी सेवा के लिए 2015 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा उन्हें हिंदी सेवी सम्मान, महादेवी वर्मा सम्मान, दिनकर राष्ट्रीय पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, कुसुमा सु जली पुरस्कार, विद्या निवास मिश्र पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है।
आज से बदल रहे हैं हमारी जिंदगी से जुड़े ये नियम। आज से अक्टूबर महीने की शुरुआत हो रही है। ऐसे में आज से हमारी जिंदगी से जुड़े कई नियम में बदलाव आने वाले हैं, जिसके तहत आज से वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा किए गए घोषणा के अनुसार ऑनलाइन गेमिंग पर 28 प्रतिशत कर अधिक देना होगा। इसके अलावा आरबीआई की एक नई योजना के अनुसार 1 अक्टूबर से चिकित्सा और शिक्षा के अलावा अन्य उद्देश्यों के लिए 7 लाख से अधिक के खर्च पर 20 प्रतिशत का टीसीएस देना होगा। भारत का पहला car crash testing programme Bharat new car assessment programme 1 October 2023 से लागू किया जाएगा। इस नए नियम को लेकर सरकार की तरफ से यह कहा गया है कि इस कार्यक्रम के तहत कार निर्माता स्वेच्छा से ऑटोमोटिव इंडस्ट्री स्टैंडर्ड एक सौ संतानवे के अनुसार वाहनों का परीक्षण करवा सकते हैं। वाहनों के परीक्षण के बाद उस वाहन को एओपी और सीओपी के लिए स्टार रेटिंग मिलेगी। बता दें कि 1 अक्टूबर से देश भर में जन्म और मृत्यु पंजीकरण करवाना आवश्यक हो गया है। आज से आपको अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या प्रीपेड कार्ड के लिए अपना नेटवर्क प्रोवाइडर चुनने का विकल्प दिया जाएगा। म्यूचुअल फंड में नॉमिनी जोड़ने की अंतिम तिथि 30 सितंबर 2023 तक थी, जिसे सेबी ने बढ़ाकर 31 दिसंबर तक कर दिया गया है। इससे डीमैट अकाउंट होल्डर्स को नॉमिनी जोड़ने के लिए और समय मिल गया है। आईडीबीआई ने 375 और 444 दिनों की अमृत महोत्सव एफडी में निवेश की अंतिम तिथि बढ़ाकर 31 अक्टूबर 2023 कर दी है। इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे सिपाही भर्ती की पहली लिखित परीक्षा आज, इन बातों का रखे ध्यान। आज यानी कि 1 अक्टूबर को सूबे में इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर सिपाही बहाली को लेकर पहली लिखित परीक्षा होने वाली है, जो कि दो पालियों में आयोजित की जाएगी। पहली पाली की परीक्षा 10 से 12 बजे तक, तो वहीं दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक आयोजित की जाने वाली है। बता दें कि ऐसी संभावना जताई जा रही है कि इस परीक्षा के पहले दिन करीब 6 लाख परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल होंगे। इस परीक्षा के आयोजन को लेकर राज्य के सैंतीस जिलों में कुल पाँच सौ उनतीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। वहीं जो परीक्षार्थी आज होने वाले इस परीक्षा में भाग लेने वाले हैं, उन्हें कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है, जिसमें सबसे पहले परीक्षार्थियों को 2 घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। वहीं परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। परीक्षार्थियों को उनके सीट पर उनके रोल नंबर के हिसाब से बैठाया जाएगा। इसके साथ ही अभ्यर्थियों को बिहार पुलिस के द्वारा सलाह दी गई है कि वो परीक्षा पास कराने के नाम पर बरगलाने वाले असामाजिक तत्वों से सावधान रहें। दो हजार रुपए के नोट बदलने की बढ़ी तारीख। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने किसी कारण से अब तक अपने पास मौजूद दो हजार रुपए के नोटों को बैंकों में जमा नहीं कराया है, तो आपके लिए अच्छी खबर है। बता दें कि आरबीआई के द्वारा सर्कुलर जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि अब दो हजार रुपए के नोटों को बदलने की तारीख को बढ़ा दिया गया है। मालूम हो कि पहले दो हजार रुपए के नोट बदलने की अंतिम तारीख 30 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई थी, लेकिन अब इसकी तारीख को बढ़ाते हुए 7 अक्टूबर 2023 तक कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आरबीआई के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब तक छियानवे प्रतिशत दो हजार रुपए के नोट बैंक में वापस आ चुके हैं। वहीं अब अगर किसी बैंक के द्वारा 7 अक्टूबर तक नोट को वापस लेने से मना किया जाता है तो इसकी शिकायत आप आरबीआई की वेबसाइट पर कर सकते हैं।
Bihar police sub inspector भर्ती का विज्ञापन जारी। अगर आप भी Bihar Police Sub Inspector भर्ती परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा दरोगा के 1275 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके तहत इस भर्ती के लिए आवेदन करने की शुरुआत 5 अक्टूबर 2023 से होने वाली है। ऐसे में इच्छुक अभ्यर्थी जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह 5 अक्टूबर 2023 से बीपीएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट bpssc.bih.nic.in पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी भी विषय में ग्रेजुएशन पास होना अनिवार्य है। इस भर्ती के लिए चयन तीन चरणों में किया जाएगा। पहला प्रीलिम्स परीक्षा, दूसरा मेंस परीक्षा और तीसरा फिजिकल टेस्ट है। आज से शुरू होगी जिलों में लोकसभा चुनाव के लिए ईवीएम की जांच। भारत निर्वाचन आयोग की ओर से वर्ष 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी के तहत आज यानी कि 1 अक्टूबर से राज्य के जिलों में ईवीएम की जांच करनी भी शुरू कर दी जाएगी। बता दें कि पहले चरण के तहत छह जिलों के ईवीएम की जांच की जाएगी, जिसमें बिहार की राजधानी patna, गया, sitamarhi, purnea, दरभंगा और भागलपुर जिला शामिल है। इन जिलों में रखे गए बैलेट यूनिट, कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट की जांच की जाएगी और फिर अन्य जिलों में जांच का काम आगे बढ़ाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में मतदान ईवीएम के मॉडल तीन से कराया जाने वाला है, इसलिए इसके कंट्रोल यूनिट और बैलेट यूनिट के साथ वीवीपैट का प्रशिक्षण दिया जाएगा। काम की बात में आज हम बात करेंगे कि क्यों नहीं खुलते गाड़ियों के एयरबैग्स। सड़क हादसे में आपकी जान बच सके इसके लिए गाड़ियों में एक सेफ्टी फीचर दिया जाता है जिसे एयरबैग्स कहते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि दुर्घटना के दौरान ये एयरबैग्स नहीं खुलते। लेकिन क्या आपको इसके पीछे का कारण पता है? अगर नहीं पता तो हम बताते हैं। मालूम हो कि सीट बेल्ट का सीधा कनेक्शन एयरबैग से होता है। ऐसे में अगर आपने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा है तो आपका एयरबैग काम नहीं करेगा। यही वजह है कि ड्राइविंग के दौरान हमेशा सीट बेल्ट पहने रहने की सलाह दी जाती है। वहीं अगर आपकी गाड़ी में बम्पर गार्ड लगा है तो इसकी वजह से एयरबैग सेंसर इस बात को माप नहीं पाते हैं कि क्रैश की फ्रिक्वेंसी कैसी है और एयरबैग्स को कब खुलना है। यही कारण है कि बम्पर गार्ड लगवाना बैन होता है। नक्सलियों के प्रभाव से मुक्त हुए 232 गांव होंगे विकसित। बिहार के गया, औरंगाबाद, lakhisarai, munger और jamui जिलों के अलग अलग प्रखंड में मौजूद 232 गांव जो नक्सलियों के प्रभाव से मुक्त हो गए हैं। अब इन सभी गांवों में मूलभूत सुविधाएं बहाल करने की कवायद शुरू की जा रही है। मालूम हो कि इस पहल के तहत इन गांवों में बिजली, स्वच्छ पेयजल, अस्पताल, राशन दुकान समेत सभी चीजें उपलब्ध करवाई जाएंगी। मालूम हो कि इन कार्यों को करने के लिए इन गाँवों से संबंधित विस्तृत जानकारी और इनका पूरा विवरण एसटीएफ यानी कि स्पेशल टास्क फोर्स के स्तर से तैयार करके राज्य सरकार को सौंप दी गई है, ताकि इस पर आगे की ओर कार्रवाई की जा सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन 232 गांव में से सड़सठ गांव का चयन खास तौर से मोबाइल टावर लगाने के लिए किया गया है। वहीं गांव को अच्छे सड़क परिचालन से जोड़ने के लिए बयालीस सड़क बनाने की आवश्यकता बताई गई है, जिनके लिए रूट तय कर लिए गए हैं। सबके अलावा इस बात का भी खास ख्याल रखा जाएगा कि दोबारा इन गाँव पर नक्सलियों का प्रभाव न जमे। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे राजा विशाल का गढ़ के बारे में। vaishali में राजा विशाल का गढ़ एक विशाल पहाड़ी है जिसमें एक मंच है जो पर्यटकों को आकर्षित करता है। पहाड़ी के कोनों पर टावर बने हुए हैं और यह एक नहर से घिरा हुआ है। इस पहाड़ी के विशाल मंच के बारे में कहा जाता है कि यह राजा विशाल की संसद थी। इस महल को बिहार में संसद की जननी माना जाता है। इसकी रूपरेखा एक किलोमीटर है और डिवाइडर दो मीटर ऊंचे हैं। यहाँ तिरालीस मीटर चौड़ा चैनल भी है। यह स्थान एक साथ कुल सात हजार लोगों की आबादी को समायोजित कर सकता है। राजा विशाल का गढ़ के पास एक राजाभिषेक टैंक भी है और इस टैंक के पानी का उपयोग राजा विशाल के समय में चुनिंदा प्रतिनिधियों को आशीर्वाद देने के लिए किया जाता था। यह महल खुदाई के दौरान प्रारंभिक मानव बस्ती से संबंधित कई वस्तुओं के प्रकट होने के लिए प्रसिद्ध है। खुदाई में सोने के सिक्के, कीमती गहने, टेराकोटा की मूर्तियां, बर्तन और हिरन के सींग आदि मिले। यह क्षेत्र भारत में प्रारंभिक उत्कृष्ट बस्तियों का एक अच्छा उदाहरण है। राजा विशाल का गढ़ या vaishali गढ़ vaishali में घूमने लायक शीर्ष पर्यटन स्थलों में से एक है। राज्य के कई जिलों में हुई लंपी की पुष्टि, सक्रिय संक्रमित में आई कमी। राज्य में लंपी का प्रकोप बढ़ने के बाद सभी जिलों से संक्रमित पशुओं के सैंपल लेकर उसे जांच के लिए भोपाल स्थित आईसीएआर एनआईएचएसडी लैब भेजा गया था, जहां आरटीपीसीआर जांच के बाद यह पाया गया है कि ज्यादातर जिलों के सैंपल की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। हालांकि इसमें राहत की बात यह है कि गंभीर संक्रमण नहीं मिला है। ऐसे में मवेशी जल्दी ठीक हो जाएंगे, लेकिन अब तक राज्य में इस बीमारी से आधा दर्जन मवेशी की मौत हो चुकी है। वहीं पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा बीमारी के प्रसार को देखते हुए सभी जिलों के पशु चिकित्सकों को सतर्क रहने को कहा गया है और साथ ही प्रखंड और जिला स्तर पर मॉनिटरिंग यूनिट गठित की गई है। बता दें कि इन सब के बीच विभाग के चिकित्सकों के द्वारा यह जानकारी दी गई है कि अब राज्य में सक्रिय संक्रमित मामलों में कमी आई है। एक समय में सक्रिय मामले बारह हजार से ज्यादा हो गए थे, जो अब दस हजार हो गए हैं। मालूम हो कि इस बीमारी से जुड़ी किसी भी तरह के सलाह को लेने के लिए पशुपालक शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य नौ चार दो पर सुबह आठ बजे से शाम आठ बजे तक संपर्क कर सकते हैं। बिहार के इस जिले में लग रहा 9 अक्टूबर को रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 9 अक्टूबर 2023 को बिहार के बेगूसराय में साल 2023 का सबसे बड़ा रोजगार मेला लगने वाला है, जिसमें 20 से ज्यादा कंपनियां हिस्सा लेंगी। इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह मेला श्रम संसाधन विभाग जिला नियोजनालय बेगूसराय में आयोजित किया जाने वाला है। इस रोजगार मेला में आठवीं पास से लेकर ग्रेजुएट, डिप्लोमा या फिर किसी भी प्रकार की डिग्रीधारी युवा भाग ले सकते हैं। वहीं रोजगार मेला में हिस्सा लेने वाले अभ्यर्थियों को अपने शैक्षणिक प्रमाण पत्र, बायोडाटा के साथ Aadhaar card, PAN card, passport size photo के साथ अन्य आवश्यक दस्तावेज के साथ आयोजित स्थल पर पहुंचना होगा। अभ्यर्थियों से कंपनी के द्वारा आवेदन रोजगार मेला स्थल पर ही लिया जाएगा।
ट्रेन से शराब तस्करी करने वाला गिरोह का हुआ खुलासा। बिहार में शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें इनसे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला गुलजारबाग रेलवे स्टेशन का है, जहां जीआरपी पुलिस के द्वारा नई दिल्ली से राजगीर को जाने वाली श्रमजीवी एक्सप्रेस से शराब के साथ दो तस्कर को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें से एक तस्कर महिला थी जो कि रानीपुर की रहने वाली है, वहीं पुरुष तस्कर फुलवारी शरीफ का। पुलिस के अनुसार इन दोनों के पास से लगभग चालीस हजार रुपए कीमत की अंग्रेजी शराब बरामद की गई है। बता दें कि ट्रेन जब राजगीर के लिए जा रही थी तभी ट्रेन को गुलजार बाग स्टेशन के पास चैन पुलिंग किया गया और दो लोग उतरकर भागने शुरू हो गए, जिसके बाद जब वे पकड़ में आए तो उनके झोले में सर्च करने से शराब तस्करी का मामला उजागर हुआ। प्रदेश के कई जिलों में बारिश की संभावना। बिहार में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। बदलते हालात के बीच में प्रदेश के कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। पिछले दिनों दरभंगा, supaul, अररिया, बांका के साथ ही प्रदेश के कई जिलों में बारिश दर्ज की गई है। साथ ही प्रदेश के कई जिलों में लोगों को तेज गर्मी और उमस से काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। वहीं अब एक अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के अधिकांश जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। वहीं दो अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के अधिकांश जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। kaimur, rohtas, औरंगाबाद, गया, nawada, अरवल, jehanabad, nalanda, shiekhpura, patna, kishanganj, अररिया और supaul के कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। के के पाठक के दूसरे दिन भी दफ्तर नहीं पहुंचने से चर्चा तेज। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक एक बार फिर से सुर्खियों में आ गए हैं, लेकिन इस बार वो अपने किसी नए फरमान को लेकर सुर्खियों में नहीं आए, बल्कि लगातार दो दिन दफ्तर नहीं पहुंचने के कारण आए हैं। दरअसल के के पाठक 25 सितंबर को चार दिन की छुट्टी लेकर विभागीय कामकाज के लिए दिल्ली गए थे। वहीं 28 सितंबर को दिल्ली से वापस राजधानी patna पहुंचने के बाद भी वे शुक्रवार और शनिवार यानी कि 29 और 30 सितंबर को कार्यालय नहीं पहुंचे थे, जिससे कि चर्चा तेज हो गई है। वहीं चल रही मीडिया खबरों के अनुसार ऐसा कहा जा रहा है कि वो नाराज हैं। हालांकि आधिकारिक तौर पर जानकारी है कि उन्होंने आकस्मिक अवकाश ली है और वो तीन अक्टूबर को दफ्तर पहुंचेंगे। वहीं के के पाठक की ओर से छुट्टी पर जाने का कोई कारण भी नहीं बताया गया है। राज्य के बच्चे किताब पढ़ने में सबसे आगे। एनसीईआरटी के फाउंडेशन लर्निंग स्टडी की रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि बिहार के छात्र स्कूलों में किताब पढ़ने में राष्ट्रीय औसत से आगे हैं। बता दें कि इस रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय औसत जहां इक्यासी फीसदी है, तो वहीं बिहार में कक्षा तीन के तिरासी प्रतिशत तो वहीं कक्षा पाँच के पचासी प्रतिशत है। इसके अलावा सर्वे रिपोर्ट से यह भी जानकारी निकलकर सामने आई है कि बच्चे किताबी पुस्तक को अच्छे से समझकर पढ़ जाते हैं। अक्षरों की पहचान अब पचासी फीसदी बच्चे कर पाते हैं। हर विषय की किताब के अध्याय की पहचान कर पाते हैं। अभ्यास में दिए गए सवाल का जवाब अध्याय में खुद ढूंढ लेते हैं। स्कूल में बेकार सामान से कई मॉडल तैयार कर लेते हैं और चेतना सत्र में गतिविधि के अनुसार प्रार्थना में शामिल होते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एनसीईआरटी के सर्वे में चालीस लाख छात्र शामिल हुए थे और यह सर्वे जुलाई में की गई थी।
बीजेपी नेता शाहनवाज हुसैन की एंजियोप्लास्टी सफल होने पर अस्पताल से मिली छुट्टी। भाजपा के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री एवं विधान परिषद शाहनवाज हुसैन को बीते मंगलवार को अचानक से कार्डियक अरेस्ट के शिकार होने पर आनन फानन में स्थानीय लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उन्हें एंजियोग्राफी कर स्टेट लगाया गया था, जो सफल हो चुका है और अब उन्हें बीते दिन अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। हालांकि डॉक्टर की ओर से उन्हें पंद्रह दिनों तक आराम करने की सलाह दी गई है। बता दें कि डॉक्टर के अनुसार भाजपा नेता के हृदय के दाहिने हिस्से में रुकावट नजर आई थी। मालूम हो कि इससे एक महीने पहले भी उनकी तबीयत अचानक से बिगड़ गई थी, जिसके बाद उन्हें दिल्ली एम्स में भर्ती कराया गया था, जहां उन्हें निमोनिया से पीड़ित बताया गया था और इलाज के बाद आराम करने की सलाह दी गई थी। ठाकुर विवाद पर मनोज झा को मिला तेजस्वी यादव का साथ। इन दिनों बिहार के सियासी गलियारों में मनोज झा के द्वारा संसद में ठाकुर को लेकर की गई टिप्पणी से बवाल मचा हुआ है। उनके इसी बयान को लेकर पूर्व सांसद एवं बाहुबली नेता आनंद मोहन के द्वारा भी मनोज झा के खिलाफ बयान दिया गया है, जिससे कि उनके बीच विवाद पैदा हो गई है। ऐसे में जब इसको लेकर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से दिल्ली में मीडिया कर्मियों के द्वारा सवाल पूछा गया तो उन्होंने कुछ खास बातें नहीं कही थी। वहीं अब जब वह दिल्ली से राजधानी patna पहुंच चुके हैं तो उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मनोज झा एक प्रोफेसर हैं, उन्हें संसद में सर्वश्रेष्ठ सांसद का अवार्ड मिल चुका है। संसद में प्रभावशाली तरीके से अपनी बातों को रखने के लिए ही मनोज झा बुद्धिमत्ता की सराहना हुई है। ऐसे में उन्होंने जो कविता पाठ किया वह किसी जाति के लिए नहीं था, बल्कि संसाधनों पर कब्जा जमाए लोगों को इंगित करके उन्होंने ये बातें कही। उन्होंने कहा कि ठाकुर कविता का मतलब यह नहीं है कि इसमें किसी विशेष जाति के लोगों को निशाना बनाया गया है, कई जातियों के उपनाम ठाकुर हैं। जेडीयू के पूर्व नेता रणवीर नंदन ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर कसा तंज। बीते दिन जेडीयू के पूर्व विधान परिषद रणवीर नंदन के द्वारा भाजपा कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी से मुलाकात के बाद यह घोषणा की गई कि वे 11 अक्टूबर को जयप्रकाश नारायण की जयंती पर बीजेपी में शामिल हो जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी तंज कसा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दो एल के बीच में फंस गए हैं, एक एल लालू प्रसाद है तो वहीं दूसरा एल ललन सिंह है। उन्होंने कहा कि जनता दल यूनाइटेड पार्टी बहुत जल्द ही खत्म हो जाएगी। ललन सिंह लालू प्रसाद यादव के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि जब जब लालू यादव नीतीश कुमार के साथ होते हैं उस समय ललन सिंह पार्टी में सक्रिय होते हैं। ये पहले भी देखा गया है कि वे पार्टी में सक्रिय होकर पार्टी को खत्म करना चाहते हैं। वे कार्यकर्ताओं की बातों को नहीं सुन रहे हैं और उनके व्यवहार से यह स्पष्ट है कि कहीं न कहीं जेडीयू खत्म हो जाएगी। धोनी का पोनीटेल हेयर स्टाइल वीडियो हो रहा वायरल। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान, विकेटकीपर, बल्लेबाज और कैप्टन कूल के नाम से जाने जाने वाले महेंद्र सिंह धोनी का वीडियो आए दिन सोशल मीडिया पर वायरल होते रहता है। इसी कड़ी में उनका एक और वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वो पोनीटेल हेयर स्टाइल में देखे जा रहे हैं। इस दौरान इस वीडियो में जब धोनी बस से बाहर निकल रहे थे, उनके साथ उनके आसपास उनके बॉडीगार्ड भी थे। मालूम हो कि धोनी ने पिछले कई वर्षों में कई हेयर स्टाइल बनाए हैं जो उनके चाहने वालों को काफी पसंद आते हैं। बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट के हर प्रारूप से संन्यास ले चुके हैं, लेकिन वो आईपीएल में खेलते हैं। ऐसे में उनके फैंस उनकी एक झलक पाने के लिए बेताब रहते हैं।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत में डाक टिकट का प्रचलन अठारह सौ चौवन में आरंभ हुआ। आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ तिरपन में अलग राज्य बना। भारतीय पर्यटन विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई। लड़कियों की शादी की उम्र को उन्नीस सौ अठहत्तर में चौदह से बढ़ाकर अठारह और लड़कों को अठारह से बढ़ाकर इक्कीस वर्ष कर दिया गया। एशियाड खेलों में दो हज़ार दो को स्नूकर प्रतिस्पर्धा में भारत को पहला स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ। स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षाविद और सामाजिक कार्यकर्ता एस सुब्रमण्यम अय्यर का जन्म अठारह सौ बयालीस में हुआ। प्रख्यात समाजसेवी, लेखिका और स्वतंत्रता सेनानी एनी बेसेंट का जन्म अठारह सौ सैंतालीस में हुआ। स्वतंत्रता सेनानी एवं पंजाब के भूतपूर्व मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरो का जन्म उन्नीस सौ एक में हुआ। केरल के प्रसिद्ध कम्युनिस्ट नेता और भारत के स्वतंत्रता सेनानी ए के गोपालन का जन्म उन्नीस सौ चार में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध गीतकार मजरूह सुल्तानपुरी का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। प्रसिद्ध तमिल अभिनेता शिवाजी गणेशन का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। भारतीय राजनीतिज्ञ एवं दलित नेता सूरज भान का जन्म उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ। भारत के महान बिलियर्ड्स खिलाड़ी माइकल फरेरा का जन्म उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का जन्म उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ। राजस्थान साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत त्रिलोक सिंह ठकुरेला का जन्म उन्नीस सौ छियासठ में हुआ। बंगाल और हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध साहित्यकार तथा गायक सचिन देव बर्मन का जन्म उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ पूर्व लोकसभा अध्यक्ष जी एम सी बाला योगी का जन्म उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। सिखों के तीसरे गुरु अमरदास का निधन पंद्रह सौ चौहत्तर में हुआ। भारत के क्रांतिकारी चंदन सिंह गढ़वाली का निधन उन्नीस सौ उनासी में हुआ। आज के दिन को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस और राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। वेलकम में आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि अगर ग्राहक का पैन कार्ड अपडेट नहीं है तो उसका इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक खाता चौबीस घंटे के भीतर ब्लॉक कर दिया जाएगा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है। इंडिया पोस्ट ऑफिस कभी भी ऐसा कोई संदेश नहीं भेजता। कभी भी अपनी व्यक्तिगत और बैंक जानकारी किसी के साथ साझा न करे। व्हाट्सएप स्टेटस को लेकर लाने वाला है नया अपडेट। व्हाट्सएप अपना यूजर्स के लिए समय समय पर नए फीचर पेश करते रहता है। हाल ही में एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अब व्हाट्सएप पर शेयर किए गए अपने स्टेटस को 24 घंटे के बाद भी देख सकेंगे। आपको बता दें कि अभी तक व्हाट्सएप पर स्टेटस शेयर करने के 24 घंटे के बाद हट जाता था, लेकिन डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी एक ऐसे फीचर पर काम कर रही है जो उपयोगकर्ताओं को दो सप्ताह तक अपना स्टेटस लाइव रखने की अनुमति देगा। साथ ही साथ फीचर में अपने पुराने स्टेटस के लाइव रहने की टाइमिंग भी सेट कर सकते हैं। व्हाट्सएप के स्टेटस फीचर को बीटा वर्जन दो दशमलव दो तीन दशमलव दो शून्य दशमलव एक दो दिया गया है, जिसमें व्हाट्सएप यूजर्स को स्टेटस अपडेट करने के लिए चार विकल्प मिलते हैं। जानकारी के अनुसार अगर आप व्हाट्सएप के अपडेट वर्जन में स्टेटस अपडेट करते हैं तो आपको स्टेटस लाइव रखने के लिए चौबीस घंटे, तीन दिन, एक सप्ताह और दो सप्ताह का समय मिलता है। इसमें से किसी को भी आप सिलेक्ट करके अपना व्हाट्सएप स्टेटस शेयर कर सकते हैं।
स्कूलों के एक पीरियड सप्ताह में चंद्रयान तीन के नाम सभी स्कूलों के बच्चों को चंद्रयान मिशन के जरिए प्रेरित किया जाए। इसके लिए स्कूलों में सभी कक्षाओं के लिए सप्ताह में एक घंटी चंद्रयान मिशन से जुड़ी गतिविधियों की होगी। बता दें कि इसको लेकर शिक्षा मंत्रालयों के द्वारा सभी राज्यों को लेकर निर्देश दे दिया गया है। मालूम हो कि इसके तहत स्कूलों में चंद्रयान मिशन से जुड़ा सेल्फी पॉइंट बनाया जाएगा। इसके साथ ही अलग अलग गतिविधियां आयोजित की जाएंगी। मंत्रालय की ओर से इस संबंध में विस्तृत गाइडलाइन जारी कर दी गई है। मालूम हो कि शिक्षा मंत्रालय से मिले निर्देश में कहा गया है कि सभी राज्य अपने स्कूलों में मिशन संबंधी नई नई गतिविधियां शुरू कर बच्चों को प्रोत्साहित करेंगे। स्कूलों में होने वाली गतिविधियों के नाम भारत चंद्रमा पर या शिव शक्ति आदि होंगे। इसके साथ ही बच्चे चंद्रयान मिशन को लेकर बैच कप आदि भी बनाएंगे और साथ ही उनसे चंद्रयान तीन के सफर और उसकी सफलता जैसे विषयों को लेकर पोस्टर व बैनर भी बनवाए जाएंगे। बच्चों को सप्ताह में एक दिन पेंटिंग, भाषण, शॉर्ट फिल्म आदि के जरिए जानकारी दी जाएगी। वहीं सभी गतिविधियों की रिपोर्ट स्कूलों को वेबसाइट पर अपलोड करनी होगी और हर महीने की रिपोर्ट शिक्षा मंत्रालय को भेजी जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, सबसे पहले किस सिख गुरु ने अपना मसनद बिहार के क्षेत्र में भेजा था? Option A Guru Arjan Dev, option B Guru Hargobind, option C Guru Tegh Bahadur, option D Guru Gobind Singh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी गुरु गोविंद सिंह। अगला सवाल, बरौनी स्थित हिंदुस्तान फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? ऑप्शन ए तीसरी, ऑप्शन बी चौथी, ऑप्शन सी पांचवी, ऑप्शन डी छठी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पांचवी। अगला सवाल, बिहार का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और नेपाल दोनों की सीमा को स्पर्श करता है? ऑप्शन ए पूर्वी चंपारण, ऑप्शन बी पश्चिमी चंपारण, option C sitamarhi, option D madhubani. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पश्चिमी चंपारण। अगला सवाल, हाल ही में एशियन गेम्स 2023 में भारत की मनु भाकर, ईशा सिंह और रिदम सांगवान ने महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धा में कौन सा मेडल जीता है? Option A gold, option B silver, option C bronze, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गोल्ड। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में पहला पॉलीथीन बैंक स्थापित किया गया है? Option A Bihar, option B Jammu Kashmir, option C Himachal Pradesh, option D Uttarakhand.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्तराखंड। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शिवम कुमार, अनवर करीम खान, राजेश कुमार, मोहम्मद फहीम, पवन सिंह, अवधेश कुमार, नियाज आलम, सुमन कुमार, सुदुल्लाह पलवी, मंटू कुमार, जितेंद्र ठाकुर, नीरज कुमार यादव, राजीव कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, अतीक खान, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज हम आपसे सवाल नहीं पूछेंगे, आप हमें सुझाव दें। हम अपने बुलेटिन में बिहारी पहचान और पर्यटन की जगह पर कुछ बदलाव करना चाहते हैं, आप इसके लिए हमें सुझाव दें। अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।